Hello students welcome to my channel this is Roshno Sarma X. चलिए है मैं इस टूदेट 2022 फिजिकल साइंस का पेपर किस तरह रहा होगा आपको क्विए इस बार फिजिकल साइंस ओर चेमिक बैलिजिकल साइंस अलग अलग है इसी तरह आपको याद करना है या पर दिया गए देखो सक्षम में 7 आपको लिखना है, वराट दा, comparison between the terms of focal point of the focal length, why do express chemical equation more informative through the physical change, यहाँ पर दिया है, the dissociation of the, यह दे रखाया, आपको पढ़ लिजी, complete दे, यहाँ पर आपको complete करना है, incomplete को, figure को focal length को, इस तर आपको दे रखाया, physical science का, यहाँ पर देखे, यहाँ पर दे रखाया, यहाँ पर दे रखाया, यहाँ पर यहाँ पर पढ़ लिजी आप किस नहीं कर सकते हैं, एक बार चेक कर लिजी, यह long answers है, यह 11 तक short is हैंगे, यहाँ से, उसके बाद यहाँ से, यहाँ तक देखे, क्योंकि यहाँ पर आपको 6 to the 12, आपको करना होगा, पूरे 6 के 6, उसी तरह यहाँ पर long में, आप 4 for the 16 रहेगा, यह long में दे रखाया, equations कौन से कौन से chapter से आप अराम से, एक बार पढ़ लिजी ताकि आपको अच्छी तरह समझना एक जाए, 17 यहाँ पर, 17 यहाँ तक दे रखाया, और इसका पार्ट B भी अगर आप देखेंगे, तो यह पार्ट B है, पार्ट B भी किस तरह दे रहा है, देख रखाया है, आप एक बार देख लिजीए, पढ़ लिजी आप, किस हब तक आप solve कर पाते हैं, यह आप पर निरिभर करता है, equations से देख लिजीए, इस सारे equations आपको पढ़ना है, यहां से आपको अच्छी तरह practice करना है, तो यह था media student, physical science का, biological science का भी मिल जाएगा, all the best.